हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट सवालों को देखने वाले हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो आपके लिए ना बस आप लोगों के लिए ना पंद्रह दिन में बस सिर्फ पंद्रह पंद्रह मिनट मुझे आप दे दो। कितना दे दो? पंद्रह दिन के लिए पंद्रह पंद्रह मिनट आप मुझे दे दो। आपसे वादा करते हैं कि आपका बहुत हेल्प होगा आपके एग्ज़ाम में, ठीक है। बिल्कुल मन को मार करके, अगर आपको मन भी नहीं है ना, आपको मन नहीं है हमारा वीडियो देखने का, आपको मन नहीं है हमारा वीडियो को लाइक करने का, आपका मन नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने का, कुछ मत करो, लेकिन पंद्रह मिनट आप मुझे दे दो, ठीक है। कितना मिनट दे दो? पंद्रह मिनट। कोई मोटिवेशन नहीं देने वाले हम आपको, बस सिर्फ आपको हम पढ़ाना चाहते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है, सबसे पहले तो हम आपको एक छोटा सा डिफिनेशन पढ़ेंगे बिल्कुल स्पीड में और आपको समझाएंगे। उसके बाद चार्ट बाय चार्ट आपको जो है ना बताया जाएगा कि कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, ताकि आप लोग भी घूम जाते हैं। देखो बड़े-बड़े यूट्यूबर ने हार मान लिया है, बड़े-बड़े यूट्यूबर के मुंह से भी आप सुनते हो क्वेश्चन अल्टर पूछा जाता है, कहाँ से पूछा जाता है, किधर से पूछा जाता है, उसको भी पता नहीं है, ठीक है। लॉलीपॉप क्वेश्चन नहीं आता है आप। अब देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखो, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को आप देखो, लॉलीपॉप क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, क्वेश्चन काफ़ी टफ पूछा जाता है social science में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं सबसे पहले आपको क्या चीज़ यहाँ पे ध्यान में रखनी है, ठीक है। सबसे पहली बात जो है यहाँ पे ध्यान में देखो, यहाँ पर ब्रैकेट में आपको राष्ट्रवाद दिख रहा होगा। ये जो राष्ट्रवाद है ये राष्ट्रवाद का आंसर है, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जिसके पास भी अभी भी, जिसने अभी भी राष्ट्रवाद किया है, याद नहीं किया है, तो इसको याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पे हम अगर डिस्कस करें तो फ्रांसीसी क्रांति का राष्ट्र और विचार, विश्व में, विश्व में राष्ट्रवाद की पहली अभिव्यक्ति सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति के साथ हुई थी। किसके साथ हुई थी? फ्रांसीसी क्रांति के साथ हुई थी। फ्रांस में निरंकुश राजतंत्र के अधीन था। फ्रांस किसके अधीन था? निरंकुश राजतंत्र के अधीन था, यानी वहाँ के राजाओं पर कोई भी अंकुश नहीं लगता था। फ्रांस पर लुई चौदहवां, लुई सोलहवां जैसे निरंकुश शासक ने शासन किया। क्रांति के पूर्व फ्रांस समाज तीन वर्ग में बटा हुआ था। कितने वर्ग में बटा हुआ था? तीन वर्ग में। इसमें काफ़ी कन्फ्यूजन होता है और आप लोग फंसते भी हो, जिसमें विशेषाधिकार को लेकर घोर असंतोष व्याप्त था। इसके अतिरिक्त फ्रांसीसी शासकों द्वारा निरंतर युद्ध उलझे रहने के कारण फ्रांस की अर्थव्यवस्था भी चौपट हो गई। क्या चौपट हो गई? अर्थव्यवस्था। ऐसी परिस्थिति में राजतंत्र के खिलाफ विद्रोह हो गया। अब देखिए ये जो विद्रोह हुआ राजतंत्र के खिलाफ, उसके कुछ कारण थे और यही कारण जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो राजनीतिक कारण के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो कौन से कारण थे? राजनीतिक। राजनीतिक का मतलब होता है अब वहाँ पे गद्दी को लेकर के क्या-क्या मामला हुआ। निरंकुश राजतंत्र, पहला कारण क्या था? निरंकुश राजतंत्र, यानी उस पर कोई भी अंकुश नहीं हुआ करता था। वंशानुगत शासन व्यवस्था, यानी कि अब वो जो राजा बनेगा उसका बेटा फिर राजा बनेगा, उसका बेटा फिर राजा बनेगा, तो ये हो गया वंशानुगत नौकरशाही। उसके बाद भ्रष्ट और दमनकारी सरकारें। भ्रष्ट मतलब हो गया कि आपसे मतलब घूस लेकर के आपकी तरफ फैसला दे देंगे, जो गरीब है उसका कोई मतलब नहीं है। दमनकारी का मतलब जो बहुत जुल्म करने वाला, ठीक है। अ-, अव्यवस्थित और जटिल कानून, ऐसा कानून बना देना जिसका कोई व्यवस्था ना हो, और जटिल मतलब सबसे कठोर कानून, ठीक है। ये सब क्या था? राजनीतिक कारण था। याद रखिएगा, क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है निम्नलिखित में से कौन राजनीतिक कारण था फ्रांस में विद्रोह का।
ठीक है, बात समझ में आया कि नहीं, इस तरह से पूछ लेगा। तो यहाँ पर आप लोगों को राजनीतिक कारण याद रखना है, ठीक है, राजनीतिक कारण हो गया। उसके बाद यहाँ पर देखिए अगर कल्पना दृश्य आपसे पूछेगा छोटा सा क्वेश्चन एक नंबर के लिए, तो यहाँ पे आंसर है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। बात समझ में आप पूछ, आपसे पूछ रहे हैं निरंकुशवाद क्या होता है, तो ये निरंकुशवाद का आंसर यहाँ पे है, ठीक है। आपको अगर याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो आप लोग लिखते चलिएगा, ठीक है, हम आपको बताते जा रहे हैं। उसके बाद देखिए इस क्रांति का जो सामाजिक कारण भी था, सामाजिक कारण जो था वो क्या क्या था, देखिए सबसे पहले सामाजिक कारण दो भागों में विभाजित हुआ। सबसे पहले विशेषाधिकार प्राप्त, ठीक है, यानी जिसको आप बहुत एक्स्ट्रा आप अधिकार दे रहे हो, उसमें आता था सबसे पहले प्रथम स्टेट, जिसमें प्रथम स्टेट में कौन आता था, पादरी लोग। प्रथम स्टेट में कौन आता था, पादरी लोग। उसके बाद आता था द्वितीय स्टेट, द्वितीय स्टेट को भी विशेष अधिकार दिया गया था, लेकिन द्वितीय स्टेट में आपको कौन आता था, सामंत और कुलीन। इसमें आप बहुत कंफ्यूजन में पड़ते हो, ठीक है, इसको आप लोग क्लियर कर लेना। प्रथम स्टेट में कौन आएगा, पादरी। द्वितीय स्टेट में कौन आएगा, सामंत और कुलीन। उसके बाद विशेषाधिकार से वंचित, किसको विशेषाधिकार नहीं दिया गया था, जो वंचित रह गए थे, कौन रह गए थे, तो तृतीय स्टेट, उसको क्या बोलते थे हम लोग, तृतीय स्टेट, यानी कि जो लोग, जिन लोगों को विशेषाधिकार नहीं दिया गया था उसको क्या बोलते थे, तृतीय स्टेट बोलते थे। और तृतीय स्टेट में कौन कौन आते हैं, जनसाधारण वर्ग, किसान, मजदूर, शिल्प, व्यापारी, शिक्षित मध्य वर्ग, ठीक है, ये सब कौन थे, सामाजिक कारण जो विभाजित मतलब जो आंदोलन हुआ था उसमें ये सब तृतीय स्टेट में आने वाले लोग थे और इन्हीं का बहुत बड़ा रोल था ये। अब इसके बाद आते हैं आर्थिक कारण। अब उसका कुछ आर्थिक कारण भी था। आर्थिक कारण में क्या था, राजाओं की फिजूल खर्ची। क्या था, राजा लोग जो क्या करते थे, फिजूल खर्च करते थे। वंशानुगत नौकरशाही, यानी कि उसका बेटा फिर उसका बेटा उसका बेटा। सप्तवर्षीय युद्ध, यानी कि युद्ध लड़ा जाता था, ठीक है, लुई पंद्रहवां के द्वारा ये चलाया गया था, सप्तवर्षीय युद्ध चलता था, ठीक है। उसके बाद हो गया अमेरिका में स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेना लुई सोलहवां के समय में लिया गया था, याद रखिएगा। कभी कभी पूछा जा सकता है सप्तवर्षीय युद्ध किसने चलवाया, किसके शासन में चल रहा था, तो लुई पंद्रहवां में। और अमेरिका में स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया तो किसने, लुई सोलहवां ने, ठीक है। तो ये आर्थिक कारण है, आर्थिक कारण भी आपको याद रखना है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसको थोड़ा सा आप लोगों को पढ़ना होगा। फ्रांस में होने वाली गतिविधियों में यूरोप के अधिकांश देश प्रभावित हुए। यूरोपीय देशों में शिक्षित मध्य वर्ग के लोगों और विद्यार्थियों ने जैकोबिन क्लब की स्थापना किया था। देखिए ये जो जैकोबिन क्लब था इसकी स्थापना किसने किया था, यूरोपीय देशों में शिक्षित मर्ग वर्ग ने, मध्य वर्ग ने। किसने किया था, शिक्षित मध्य वर्ग ने के लोगों और विद्यार्थियों के द्वारा किया गया था ये, ठीक है। इन क्लबों की गतिविधियों के कारण यूरोपीय देशों में फ्रांसीसी सेना के आगमन का रास्ता साफ हो गया। इसका परिणाम ये हुआ कि 1790 के दशक में फ्रांस की सेना हॉलैंड, बेल्जियम, स्विट्जरलैंड और इटली के एक बड़े हिस्से में प्रवेश कर गई। इस तरह यूरोपीय देशों में फ्रांस की सेना राष्ट्रवाद का प्रचार प्रसार किया। तो यहाँ पर सिंपल सिंपल है, यही वाला लाइन सिर्फ इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ठीक है, ये वाला यहाँ से आप लोग इसको देख लीजिएगा।
उसके बाद नेपोलियन के बारे में भी बहुत सारा सवाल एग्जाम में आता है। अब यहाँ पे नेपोलियन के बारे में समझिए। नेपोलियन 1799 में फ्रांस का प्रथम कौंसल बना, 1804 ईस्वी तक पद पर बना रहा, ठीक है। 1804 से 1815 तक को फ्रांस का सम्राट बना रहा, ठीक है। 1804 से 1815 तक फ्रांस का सम्राट बना रहा। उसने फ्रांस में प्रजातंत्र को समाप्त किया। किसने किया? फ्रांस को समाप्त कर दिया प्रजातंत्र को। फिर वहाँ राजतंत्र की स्थापना कर दी थी। देखिए नेपोलियन क्या था, प्रजातंत्र को समाप्त करके राजतंत्र ले आया। 1815 में मित्र राष्ट्र ब्रिटेन, रूस, प्रसा और ऑस्ट्रिया की मिलीजुली सेना ने वाटरलू युद्ध में नेपोलियन को पराजित किया। देखिए नेपोलियन को पराजित किया, वाटरलू को युद्ध में नेपोलियन क्या हुआ था, पराजित हुआ था, हार गया था, याद रखना है। और उसे सेंट हेलेना द्वीप में निर्वासित कर दिया गया। कहाँ पे कर दिया, हार के बाद उसको कहाँ भेज दिया गया था, ये द्वीप का नाम याद रखना है आप लोगों को, ठीक है। कौन सा द्वीप में भेज दिया गया था, सेंट हेलेना द्वीप में निर्वासित कर दिया गया था, जहाँ अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में बावन वर्ष की उम्र में उसकी मृत्यु हो गई, ठीक है। जहाँ अठारह सौ इक्यासी नेपोलियन की मृत्यु कब हुई थी, अठारह सौ इक्यासी में। कितने वर्ष की उम्र में, बावन वर्ष की उम्र में। कहाँ पर हुई थी मृत्यु उसका, तो ये जगह का नाम आप लोग याद रखना, हेलेना द्वीप, ठीक है। हेलेना द्वीप आप लोग याद रखना, ठीक है। अब आइए यहाँ पे देखिए, फ्रांस की क्रांति के बाद आए बदलाव। फ्रांस की क्रांति के बाद क्या-क्या बदलाव आए वो आप लोगों को यहाँ पे ध्यान में रखना है। सबसे पहले राजतंत्र को समाप्त कर लोकतंत्र को स्थापित किया गया, ठीक है। पहला, पितृ पक्ष और नागरिक जैसे विचार एक संयुक्त समुदाय के विचार पर बल दिया गया, ठीक है। राजसी प्रतीक के स्थान पर एक नया फ्रांसीसी झंडा का प्रयोग लाया गया। स्टेट जनरल का नाम बदलकर नेशनल असेंबली कर दिया गया, ठीक है। ये सब पॉइंट है। उसके बाद है संपूर्ण फ्रांस में एक जैसे कानून वाली केंद्रीय शासनिक व्यवस्था स्थापित की गई। ये सब सिर्फ आप लोगों को समझना है, पढ़ना है और ज़्यादा रट्टाफिकेशन नहीं करना है। भार तथा माप की एक नई मानक प्रणाली को अपनाई गई, ठीक है। आंतरिक आयात निर्यात शुल्क को क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। और क्षेत्रीय भाषाओं को हतोत्साहित कर फ्रेंच भाषा को राष्ट्रभाषा के रूप में स्थापित किया गया। किसको किया गया, फ्रेंच भाषा को। अब यहाँ पर देखिए नेपोलियन का जो क्या-क्या सुधार था, नेपोलियन ने कौन-कौन से सुधार किए थे उसके बारे में भी आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। नेपोलियन ने क्या किया था, स्टेटस जनरल, स्टेट्स जनरल का नाम बदलकर नेशनल असेंबली कर दिया था उसने। नया फ्रांसीसी ध्वज तिरंगा का प्रयोग में लाया गया था। 1804 ईस्वी में नागरिक संहिता लागू किया जिसने नेपोलियन कोड के नाम से जाना जाता था। ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। उसके बाद जो हुआ है आपका 1808 ईस्वी में पेरिस में इंपीरियल विश्वविद्यालय की स्थापना किया गया था, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एक समान आर्थिक नीति को लागू किया गया। क्या किया गया था, एक समान आर्थिक नीति को। उसके बाद है फ्रेंच भाषा को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। क्या दिया गया था, फ्रेंच भाषा को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था, ठीक है। चलिए इसके बाद जो इम्पोर्टेंट है वो है आपका नेपोलियन कोड संहिता। नेपोलियन कोड संहिता के बारे में भी आप लोगों को जानना होगा कि क्या था नेपोलियन कोड संहिता। नेपोलियन कोड संहिता के आधार पर जन्म पर आधारित विशेष अधिकार को समाप्त कर दिया गया था इस कोड में, ठीक है। कानून के समक्ष सबको बराबरी का अधिकार दिया गया।
संपत्ति के अधिकार को इसमें सुरक्षित रखा गया था। फ्रांस के सारे उपनिवेश पर लागू था। सामंती व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया था। किसानों को भू दासत्व और जागीरदारी शुल्क से मुक्ति मिल गई थी और कारीगरों पर श्रेणी नियंत्रण समाप्त था। ठीक है, कुलीन वर्ग और एक नया मध्य वर्ग, दोनों के बारे में हम लोग जानते हैं। ठीक है, कुलीन वर्ग, कुलीन वर्ग क्या था? संख्या में कम होने के बावजूद ये यूरोप का सबसे प्रभावशाली वर्ग था। संख्या में कम था लेकिन यूरोप का सबसे प्रभावशाली वर्ग था कौन? कुलीन वर्ग। इस वर्ग के पास क्या था? भूस्वामित्व था, यानी भूमि का यह मालिक हुआ करता था। इनकी साझा, इनकी साझी जीवन शैली थी। ये वर्ग आपस में वैवाहिक संबंधों में बंधे होते थे। इनकी संख्या क्या थी? कम थी। इनकी संख्या क्या थी? कम थी। ठीक है, इसको याद रखना है। ये वाला क्वेश्चन कभी-कभी आप लोगों के सब्जेक्टिव में भी आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि उदारवादी से आप क्या समझते हैं, उदारवादी राष्ट्रवाद के क्या माने थे। ठीक है, ये एकदम डायरेक्ट पूछेगा, यही वाला हेडिंग आपके क्वेश्चन में डायरेक्ट आ जाएगा। तो उदारवाद शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा लेबर से हुई है, जिसका अर्थ होता है आज़ाद। नए मध्य वर्ग के लिए उदारवाद का मतलब था व्यक्ति के लिए आज़ादी और कानून के समक्ष बराबरी। ठीक है, इसको आप लोग अच्छे से लिख लेना, इसका नहीं तो स्क्रीनशॉट आप लोग ले लो। अब चलिए यहाँ पर कुछ कुछ पॉइंट है जिसको हम लोग देखेंगे 1830 की क्रांति के अकॉर्डिंग। 1830 की क्रांति में क्या क्या हुआ था, ठीक है, तो 1815 ईस्वी में स्थापित बुर्बो वंश की शासन की समाप्ति हो गई थी, यानी कि बुर्बो वंश का जो स्थापना हुआ था 1815 में, उसको 1830 की क्रांति में क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। लुई फिलिप के नेतृत्व में संवैधानिक राजतंत्र की स्थापना हुई थी कब, 1830 में क्रांति में। Brussels United Kingdom of the Netherland से अलग हो गया। ठीक है, 1821 के में यूनान की आज़ादी का संघर्ष प्रारंभ हुआ। 1832 में यूनान स्वतंत्र राष्ट्र घोषित हो गया। ठीक है, कब हुआ था यूनान? 1832 में। अब ये पॉइंट की बात करेंगे 1848 की क्रांति के बारे में। 1848 की क्रांति में क्या-क्या हुआ? फ्रांस में द्वितीय गणतंत्र की स्थापना हुई। फ्रांस में क्या हुआ? द्वितीय गणतंत्र की स्थापना हुई। ऑस्ट्रिया में मेटरनिक शासन की समाप्ति हो गई थी। यूरोपीय राष्ट्रों में सुधारवादी आंदोलन कराया गया। प्रेस की स्वतंत्रता मिली और संगठन बनाने को स्वतंत्रता प्रदान की गई। कब हुआ ये सब? ये सब हुआ था आपका 1848 में। सब 1848 के नीचे आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा। उसके बाद देखो जर्मनी के एकीकरण, यहाँ से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है और कभी-कभी सब्जेक्टिव में डायरेक्ट पूछा जाता है जर्मनी के एकीकरण पर टिप्पणी लिखिए। तो यहाँ से आपको टोटल आपको यहाँ पे सारा लिखना होगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने अभी तक उसको याद कर लिया होगा, क्योंकि अब आप लोगों के पास समय नहीं है, तो समय नहीं है तो अब, अब इतने लॉन्ग क्वेश्चन को आप कैसे याद करोगे। तो यहाँ पे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट डेट वगैरह होती है इस क्वेश्चन में, जब आप क्वेश्चन आंसर पढ़ोगे तो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा, हर एक क्वेश्चन से आपका कुछ ऑब्जेक्टिव भी ऑटोमेटिक निकल कर आ जाएगा। ठीक है, बात समझ में आया कि नहीं? तो यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, हम इतना बड़ा आपको रिवीजन नहीं कराने वाले हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखिएगा, रक्त और लौह की नीति को किसने अपनाया था? तो बिस्मार्क ने अपनाया था। कब अपनाया था? अठारह सौ बासठ में अपनाया था। लेकिन ये था क्या, सब लोग आप लोग रट्टाफिकेशन कर लियो, ये था क्या? यह इस नीति का अर्थ था कि एकीकरण के मार्ग में आने वाले सभी विरोधी शक्तियों तथा नीतियों के प्रति कठोर और सख्त रवैया को अपनाना। यानी अगर उसके नीति, उसका जो नीति था एकीकरण का, अगर उसके रास्ते में कोई आएगा तो वो उसका कठोर मतलब उसको जो है दंड का सामना करना पड़ेगा, सख्त रवैया उसके खिलाफ अपनाया जाएगा। ये बिस्मार्क ने इसकी घोषणा कर दी थी कब? अठारह सौ बासठ में, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग बिस्मार्क के बारे में जान लीजिए। बिस्मार्क था कौन? जर्मनी के एकीकरण के नायकों में से एक महत्वपूर्ण निर्णायक था, ठीक है। कौन था? एक निर्णायक था। वो विख्यात राष्ट्रवादी और कूटनीतिज्ञ था। कौन था वो? कूटनीतिज्ञ था। इसको वर्ड को ध्यान में रखिएगा, यही सब वर्ड एग्जाम में पूछेगा। उसने फ्रैंकफर्ट संसद में भाग लिया था। रूस और फ्रांस में राजदूत भी रहा था वो। अठारह सौ बासठ में परसा का चांसलर बना। कब बना था ये? अठारह सौ बासठ में, ठीक है। अठारह सौ बासठ में चांसलर बना। बिस्मार्क ने सर्वप्रथम परसा की आर्थिक और सैनिक सशक्तिकरण के में काम किया। तत्पश्चात अठारह सौ चौंसठ में डेनमार्क, अठारह सौ छियासठ में सेडवा का युद्ध था तथा अठारह सौ सत्तर में सेडान का युद्ध पराजित कर जर्मनी का एकीकरण को सुनिश्चित किया, ठीक है। तो ये सब उतना डेट नहीं आता है, बस ऊपर वाला ये सारा बात याद रखना है आपको। अब बात करते हैं हम लोग इटली के एकीकरण की। इसमें जो है तीन, मेज़िनी, काउंट कावूर और गैरीबाल्डी, तीनों का जो है बहुत ही बहुत बड़ा रोल था, ठीक है। मेजनी ने भी रोल निभाया था, काउंट कावूर ने भी रोल निभाया और गैरीबाल्डी ने भी रोल निभाया था, ठीक है। अब आइए मेजनी के बारे में। मेजनी ने क्या क्या किया, काउंट कावूर ने क्या किया, गैरीबाल्डी ने क्या क्या किया, इन सब के बारे में हम लोग सारा एक खांचा में याद करने वाले हैं, ठीक है। अगर हम बात करेंगे मेजनी के बारे में, ध्यान दीजिएगा, अगर हम बात करें मेजनी के बारे में तो मेजनी ने क्या किया, गुप्त दल कार्बोनारी का वो सदस्य था। मेजनी कौन था? एक गुप्त दल था, कार्बोनारी का सदस्य था। 1830 के दशक में एकीकृत इटली का विचार प्रस्तुत किया था। किसने किया था? मैजनी ने। 1831 में यंग इटली की स्थापना किया। किसने किया? मैजनी ने, ठीक है। तो मैजनी का योगदान क्या था? काउंट कावूर का योगदान क्या था? इटली के एकीकरण का राजनीतिज्ञ था कौन? काउंट कावूर, ठीक है। 1850 में सार्डिनिया के शासक विक्टर एमेनुअल द्वितीय का मंत्री बना, ठीक है। अठारह सौ बावन में क्या बना? प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। किसको? काउंट कावूर को। अठारह सौ छप्पन में पेरिस सम्मेलन में इटली की दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति का चित्र प्रस्तुत किया था। किसने किया था? काउंट कावूर ने। अब बात करते हैं गैरीबाल्डी। गैरीबाल्डी ने क्या क्या किया? लाल कुर्ती दल का वो क्या था? संगठन बनाया। 1860 में दक्षिण में इटली और सिसिली पर अधिकार किया। उसके बाद 1871 में विक्टर एमेनुअल द्वितीय को एकीकृत कर इटली का शासक घोषित कर दिया, ठीक है। क्या कर दिया? इटली का शासक घोषित किया। किसने? गैरीबाल्डी ने। किसने किया था? गैरीबाल्डी ने, ठीक है। तो ये हो गया तीनों का आपको याद रखना है। अब यहाँ पर देख लीजिए कुछ इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप लोगों को देखना। टूटी हुई बेड़ियाँ स्वतंत्रता का प्रतीक था, उसका अर्थ बताना है। बाज छाप कवच जर्मन साम्राज्य की शक्ति का प्रतीक था। तलवार मुकाबले की तैयारी का प्रतीक था। तलवार पर लिपटी जैतून की डाली शांति का प्रतीक था। और उगते सूर्य की किरणें नए युग का क्या था? प्रतीक था। इसको याद रखना है आप सभी को, ठीक है।
आपके पाठ के आधार पर कुछ स्मरणीय तथ्य होता है, उसको आप लोग को याद रखना है। जैसे विश्व में सर्वप्रथम राष्ट्रवाद की उत्पत्ति कहाँ हुई थी? फ्रांस में। फ्रांसीसी क्रांति का नारा था स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। उसके बाद नेपोलियन ने उनचालीस राज्यों का जर्मन महासंघ स्थापित किया था। मेटरनिख ऑस्ट्रेलिया का चांसलर था। मेटरनिख ने इटली के क्रांतिकारी जोसेफ मैजनी को अपनी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन बताया था, इसको याद रखिएगा। मैं ही राज्य हूँ, ये किसने कहा था? लुई चौदहवां ने किया था। फ्रांस की क्रांति के समय जो वहाँ का शासक था वो लुई सोलहवां था। फ्रांस में 21 वर्ष से ऊपर सभी वयस्क पुरुषों को मताधिकार की प्राप्ति 1848 के क्रांति के बाद मिली थी। ये सब याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बात करें तो यहाँ पर कुछ डेट है, उसको याद रखिएगा। यूरोप में राष्ट्रवाद का क्रमिक विकास जो हुआ, नेपोलियन कोड 1804 में, उदारवादियों की क्रांति कब हुई 1830 में, जर्मनी का एकीकरण कब हुआ 1866 से 1871 में, फ्रांसीसी क्रांति कब हुई 1789 में, वियना सम्मेलन कब हुआ 1815 में, उदारवादियों की क्रांति कब हुई 1848 में, इटली का एकीकरण कब हुआ 1870 से इकहत्तर में। चलिए अब आप लोगों के लिए कुछ होमवर्क दे रहे हैं, ये होमवर्क आप लोग को करके और हो सके तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिएगा, ठीक है। आंसर एकदम बनाकर टाइप कीजिएगा, वन का क्या होगा, टू का क्या होगा, थ्री का क्या होगा, फोर का क्या होगा, फाइव का क्या होगा, ठीक है। तो चलिए आंसर टाइप कीजिएगा। सबसे पहला सवाल है आपका, विश्व में सर्वप्रथम राष्ट्रवाद की उत्पत्ति कहाँ हुई थी? ऑप्शन है आपका जर्मनी है, इटली है, फ्रांस है या फिर जापान है, ठीक है। क्वेश्चन है आपका, मैं ही राजा हूँ, किसका कथन है? नेपोलियन का, बिस्मार्क का, लुई चौदहवां का, लुई सोलहवां का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन है आपका, प्रथम विश्व युद्ध का मूल मंत्र, मूल केंद्र कौन था? ठीक है, जर्मनी था, जापान था, बाल्कन प्रदेश था, बाल्टिक क्षेत्र था, ठीक है। यंग इटली का संस्थापक कौन था? मेजनी था, मेटरनिख था, नेपोलियन था या फिर बिस्मार्क था। उसके बाद है आपका लास्ट पांच सवाल पूछा जाएगा, ठीक है। जब फ्रांस छींकता है तो सारे यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, ये किसका कथन था? लुई फिलिप का, लुई चौदहवां का, लुई सोलहवां का या फिर मेटरनिख का, ठीक है। ये पांच सवाल, इन पांचों सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।